नमस्कार, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं सुरेश एक बार फिर से SURESH ACADEMY में आपका स्वागत करता हूं। तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए CTET December 2024 के लिए science अर्थात विज्ञान के most expected question with detailed explanation. Detailed explanation मैं इसलिए लेकर आया हूं जिससे कि ये क्वेश्चन ना सही तो इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए तो आप आसानी से कर दें इसके एक्सप्लेनेशन को समझ के। तो समय को गवाए बिना शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर ये ना सही तो इससे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा ही आएगा। तो देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक क्या कह रहा है। एक लड़के के पास हल्दी का गाढ़ा पेस्ट है। इस पेस्ट को हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और सोडियम हाइड्रोक्साइड के जलीय घोल में अलग-अलग मिलाने पर वह कौन सा रंग देखेगा? तो आप इतना तो जानते ही होंगे कि हाइड्रोक्लोरिक ये क्या है, अम्ल है। ये क्या है भाई, अम्ल है। और इस सोडियम, सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या है, क्षार है। क्या है भाई, क्षार है। इसके साथ ही आपको पता होगा कि अम्ल, अम्ल और क्षार को, अम्ल और क्षार को पता करने के लिए कुछ सूचक होते हैं, कुछ इंडिकेटर होते हैं, जो कि कई प्रकार के होते हैं। लिटमस पेपर होता है, टर्मरिक होता है जिसे हम हल्दी कहते हैं, और हमारा मिथाइल ऑरेंज होता है, वनीला एजेंस होता है, फिनोप्थिलीन होता है। ये सब हमारे क्या है, इंडिकेटर हैं एसिड और बेस को पहचानने के। तो ऐसे ही हमें एक लड़के के पास हल्दी का गाढ़ा पेस्ट दिया गया है। जैसा कि आपको पता है टर्मरिक क्या होता है, हल्दी क्या होता है, एक सूचक ही है एसिड और बेस को पहचानने का, अम्ल और क्षार को पहचानने का। तो इसीलिए इसमें हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और हाइड्रो सोडियम हाइड्रोक्साइड के जलीय घोल दिए गए हैं। तो इसमें जैसे ही हम हल्दी डालेंगे, इसमें जैसे ही हम हल्दी का गाढ़ा पेस्ट डालेंगे तो क्या होगा, हल्दी के साथ जो अम्ल होता है उसका कलर जैसा का तैसा रहता है, मतलब नो चेंज रहता है। हल्दी का कलर येलो रहता है तो येलो ही रहेगा। हल्दी का कलर येलो होता है, टर्मरिक का कलर क्या होता है, पीला होता है, तो वो क्या रहेगा, पीला ही रहेगा। लेकिन क्षार जो होता है, क्षार का कलर क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। हल्दी के साथ मिलने के बाद क्षार का जो कलर होता है, जो बेस का कलर होता है, वो क्या हो जाता है भाई, चेंज हो जाता है। चेंज होके रेड, पिंकिश रेड हो जाता है, मतलब लाल हो जाता है। क्या हो जाता है, पिंकिश रेड यानी कि लाल हो जाता है। इसमें क्या कह रहा है भाई, ये पहला अम्ल है और दूसरा हमारा क्षार है। तो एसिड, हल्दी का गाढ़ा पेस्ट की बात की गई, टर्मरिक जो हमारा इंडिकेटर है सूचक की बात की गई है, तो हमारा जो अम्ल होगा वो पीला का पीला ही रहेगा और सोडियम हाइड्रोक्साइड कैसा हो जाएगा, लाल हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग दोनों स्थितियों में पीला है, ऑप्शन ए तो हो नहीं सकता, दोनों स्थितियों में पीला नहीं हो सकता क्योंकि एक अम्ल है और दूसरा क्षार है। दूसरा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पीला तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड रेड, लाल, बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में गुलाबी, ये बात बिल्कुल गलत है क्योंकि इसमें तो ये चेंज ही नहीं होगा, और सोडियम हाइड्रोक्साइड में नीला, ये बात गलत हो जाती है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में नीला और सोडियम हाइड्रोक्साइड में लाल, ये बात गलत हो जाती है, नीले की तो बात ही नहीं रहती है। ये क्या होता है, नो चेंज रहता है, जैसा होता है वैसा ही रहता है कलर अम्ल का टर्मरिक में। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसके साथ ही मैं आपके लिए कुछ इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूँ कि अम्ल जो होता है, अगर हम अम्ल के बारे में बात करें, अम्ल और क्षार के बारे में, तो अम्ल जो होते हैं वो स्वाद में कैसे होते हैं, खट्टे होते हैं, और जो क्षार जो होते हैं वो हमारे स्वाद में कैसे होते हैं, कड़वे होते हैं। इसके साथ ही जैसे साबुन है, तो जो क्षार, अगर हम क्षार का स्वाद लें तो वो साबुन जैसा एहसास होता है। और जो अम्ल होते हैं जितने भी, वो कैसे होते हैं, स्वाद में खट्टे होते हैं। क्या होते हैं, खट्टे होते हैं। जैसे सिरका है, टॉयलेट क्लीनर है आदि में, इनमें सब में क्या होता है, अम्ल होता है। इसके अलावा जितनी भी कड़वी चीज़ें होती हैं उनमें क्या होता है, क्षार होता है। जैसे नीम है, लौंग है, साबुन है, इनमें क्या होते हैं, ये क्षार होते हैं। इसके अलावा जो अम्ल होते हैं नीले लिटमस पेपर को लाल कर देते हैं। जैसा कि मैंने बताया आपको, जैसे टर्मरिक एक इंडिकेटर है, वैसे ही लिटमस पेपर भी हमारा क्या है, एक इंडिकेटर है एसिड और बेस को पहचानने का। तो मान लो ये एसिड है और ये हमारा बेस है और ये हमारा लिटमस पेपर है, ये हमारा क्या है, लिटमस पेपर है। मान लीजिएगा तो अगर अगर हमारा लिटमस पेपर रेड है और ये मान लेते हैं हम ब्लू है, तो एसिड में क्या होता है, रेड का रेड ही रहता है और ब्लू का क्या हो जाता है, रेड हो जाता है। ब्लू का क्या हो जाता है, रेड हो जाता है लिटमस पेपर। लेकिन एसिड में जो ब्लू लिटमस पेपर होता है वो क्या हो रहता है अभी, जो ब्लू लिटमस पेपर होता है वो हमारा एसिड में क्या होता है भाई, रेड हो जाता है। क्या हो जाता है, रेड हो जाता है। क्या होता है अभी, रेड हो जाता है। इसके साथ ही जो बेस होता है उसमें ब्लू रहता है, उसमें क्या रहता है, ब्लू रहता है भाई, उसमें क्या रहता है भाई, ब्लू रह जाता है। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो बेस हमारा आप ऐसे याद रख सकते हैं, अगर आप इस टाइप से लिख लें, किस टाइप से भाई, मान लीजिएगा ये हमारा एसिड है, ये हमारा बेस है, ये हमारा एसिड है और ये हमारा बेस है, और ये हमारा क्या है, ब्लू लिटमस पेपर है और ये हमारा रेड है। तो एसिड जो होता है, जो एसिड होता है वो ब्लू को क्या कर देता है, रेड कर देता है, अभी मैंने बताया। और रेड तो रेड रहता ही है, रेड तो रेड रहता ही है। और जो बेस होता है, जो क्षार होता है, वो ब्लू तो ब्लू ही है, ब्लू तो ब्लू ही रहेगा, लेकिन रेड को भी क्या कर देता है, ब्लू कर देता है। रेड को भी क्या कर देता है, ब्लू कर देता है हमारा बेस यानी कि क्षार। ए फॉर अम्ल है एसिड और बी फॉर बेस यानी कि क्षार की बात करते हैं। तो ये लिटमस पेपर की बात हो गई। और टर्मरिक की बात मैंने बताई दी है। टर्मरिक में क्या होता है भाई, एसिड जो होता है वो तो येलो ही रहता है क्योंकि येलो कलर रहता है वो नहीं चेंज रहता है, लेकिन जो बेस होता है वो पिंकिश रेड हो जाता है यानी कि रेड हो जाता है, ये आप कह सकते हो लाल हो जाता है। इसके अलावा हम फिनोप्थलीन की बात करें, किसकी भी फिनोप्थलीन की बात करें तो इसमें भी एसिड तो नो चेंज रहता है, ये क्या रहता है, नो चेंज रहता है, लेकिन जो बेस है वो क्या होता है, रेड हो जाता है। वो क्या हो जाता है अभी, रेड हो जाता है।
ठीक है, पिंक हो जाता है, एक्चुअली पिंक कह सकते हैं, गुलाबी कह सकते हैं आप, क्या कह सकते हैं, गुलाबी कह सकते हैं, गुलाबी हो जाता है फिनोफ्थलीन में बेस। ठीक है, तो ये हो गई इसकी, इसके बारे में कुछ बातें आप समझ सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया जो लिटमस पेपर होता है इसका एक सूचक होता है, वो किससे बना होता है भाई, लाइकेन से बना होता है। और लाइकेन क्या होता है, एल्गी और फंगी का क्या होती है, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होती है एल्गी और फंगी की लाइकेन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर टू ये रहा आपके सामने। जब हम ताजे बने सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन में एल्यूमिनियम फॉइल मिलाते हैं तो एक गैस बनती है। निम्नलिखित में से कौन इस गैस के गुण को सही ढंग से बताता है? कौन सा ऑप्शन इसके, इसके गुण को सही ढंग से बताता है, ये हमसे पूछा गया है। तो अगर आप देखें तो सोडियम हाइड्रोक्साइड जैसे कि हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ा है, ये क्या है भाई, क्षार है। ये हमारा ये क्या है, क्षार है भाई। और एल्यूमिनियम फॉइल, एल्यूमिनियम फॉइल की बात की गई है तो एल्यूमिनियम हमारा क्या होता है, एक धातु होती है। एल्यूमिनियम हमारी क्या होती है, एक धातु होती है। तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि जब क्षार और धातु, जब क्षार और धातु यानी कि बेस, बेस की रिएक्शन किससे होती है भाई, मेटल से होती है। क्षार की रिएक्शन जो अभिक्रिया होगी धातु से होगी तो उससे एक हाइड्रोजन गैस निकलती है, इससे एक गैस निकलती है जिसे हम क्या कहते हैं, हाइड्रोजन। क्या कहते हैं भाई, हाइड्रोजन गैस निकलती है। और हाइड्रोजन गैस के बारे में आपने पढ़ा होगा कि भाई हाइड्रोजन गैस जो होती है वो रंगहीन होती है। क्या होती है, रंगहीन होती है, कलरलेस होती है, इसके साथ ही गंधहीन होती है, उसमें कोई सुगंध नहीं आती है, इस टाइप की गैस होती है। और उससे क्या कैसी साउंड आती है भाई, एक पॉप, पॉप साउंड आती है। कैसी, पॉप टाइप की एक आवाज़ आती है। तो अब इसके ऑप्शन देख लेते हैं भाई कौन सा सही हो सकता है। तो रंगीन और गंधहीन गैस होती है बिल्कुल, और जलती हुई माचिस को तीली को, जलती हुई माचिस की तीली को बुझा देती है, ये बात तो नहीं कहेंगे भाई, जलती हुई तीली की माचिस को नहीं बुझाती है। रंगीन और गंधहीन गैस होती है बिल्कुल होती है, जो मोमबत्ती जलाने को बढ़ावा देती है, न, ये भी नहीं होगा। तीसरा देख लेते हैं, भूरे रंग की तीक्ष्ण महक वाली गैस, भूरे रंग की तीक्ष्ण महक वाली गैस, ये बिल्कुल नहीं, अभी हमने कहा ना गंधहीन होती है और रंगहीन भी होती है। अब ऑप्शन नंबर फोर देख लेते हैं तो सी भी नहीं होगा। रंगहीन और गंधहीन गैस होती है जो जलती हुई माचिस की तीली के पास लाने पर क्या करती है, पॉप साउंड देती है, क्या पॉप की आवाज़ देती है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। Option number D will be the right answer. ठीक है, बाकी आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं भाई। ठीक है, अब नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर थ्री, ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो जितने भी क्वेश्चन मैं लेकर आया हूँ, कहीं ना कहीं इस टाइप के क्वेश्चन और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में प्रीवियस ईयर में आ चुके हैं, तो ऐसे ही क्वेश्चन लगभग आएंगे विद एक्सप्लेनेशन मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। तो निम्नलिखित में से मच्छरों से होने वाले रोगों के एक समूह का चयन कीजिए। तो जो मच्छरों के काटने से जो रोग होते हैं वो हमसे पूछे गए हैं। क्या पूछे गए? मच्छरों के काटने से जो रोग होते हैं वो हमसे पूछे गए हैं। तो हम बता देंगे भाई मलेरिया, डेंगू होता है, लेकिन हैजा तो भाई नहीं होता है मच्छरों के काटने से।
मलेरिया होता है, चिकनगुनिया होता है, आंत्रज्वर, कौन सा भी आंतज्वर की बात कर रहा है तो आंतज्वर तो भाई इसकी वजह से, मच्छर की वजह से नहीं होता है, चिकनगुनिया हो सकता है, मलेरिया हो सकता है। लेकिन ऑप्शन नंबर सी में देख लेते हैं, डेंगू होता है, बिल्कुल होता है, मलेरिया भी होता है, चिकनगुनिया भी होता है। तो इसमें भी तीनों जो रोग हैं वो मच्छर के काटने से होते हैं, मच्छरों के होने से होते हैं भाई। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी में हैजा और आंतज्वर दिया है, जो कि हमने पहले ही बताया कि भाई ये मच्छरों की वजह से नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर। डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया जो ऐसे रोग हैं जो मच्छरों के होने से होते हैं, मच्छरों के काटने से होते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को क्या करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, क्योंकि शेयर करने से हमारी नॉलेज बढ़ती है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे हमारी लेटेस्ट वीडियो तुरंत पाने के लिए। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बाकी का मैं आपको बता दूं, ये जो बीमारियां होती हैं वो कौन सी बीमारी किस वजह से होती है, ये भी थोड़ा मैं आपको लेकर आया हूँ। आप चाहें तो ये सारी इन्फॉर्मेशन पढ़ सकते हैं, आपके लिए हेल्पफुल रहेगी काफ़ी। इसके साथ ही मैं थोड़ा सा ये बता देता हूँ कि कौन सी बीमारी किस वजह से होती है। तो हैजा जो होता है वो भोजन और जल की वजह से होता है। आंत ज्वर भी भोजन और जल की वजह से होता है। हेपेटाइटिस जो होता है वो ये भी भोजन और जल की वजह से होता है। इन्फ्लुएंजा जो होता है वो वायु से वायु में हो जाता है, मतलब मतलब वायु के साथ हर किसी को इन्फ्लुएंजा हो गया तो उसके आसपास के व्यक्ति को भी हो जाएगा। ऐसे ही तपेदिक जो है, टीबी है, वो भी हो सकता है ऐसे। और जो मलेरिया अभी हमने बताया मच्छर से होता है, मच्छर के काटने से। टिटनेस धूल या लोहे के संपर्क में आने से या कट जाने से, कई बार होता है ना, हम कट जाते हैं, कट जाते हैं तो उसमें धूल या मिट्टी जो लग जाती है उसकी वजह से क्या हो जाता है, टिटनेस हो जाता है। पोलियो जो होता है भोजन और जल की वजह से होता है। स्वाइन फ्लू वायु टू वायु हो जाता है, क्या हो जाता है इसे, मतलब एक प्रकार का वायरस ही होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, ये रहा आपके सामने, देख लेते हैं। <coughs> सॉरी, बाई एक प्राकृतिक स्रोत से प्राप्त मानव निर्मित रेशा है। बाई क्या हो सकता है, लेकिन प्राकृतिक स्रोत से प्राप्त है, तो बाई क्या हो सकता है, एक्रेलिक हो सकता है भाई। एक्रेलिक तो पूरी तरह से मानव निर्मित होता है, लेकिन प्राकृतिक स्रोत से नहीं है, मानव निर्मित होता है। जूट तो प्राकृतिक स्रोत है भाई, प्राकृतिक रेशा ही कहेंगे। रेयॉन, नॉयलॉन, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, रेयॉन हो जाएगा। एक्चुअली रेयॉन क्या होता है, बिल्कुल रेशम की तरह होता है। क्या होता है, बिल्कुल रेशम के समान होता है, इसीलिए हम क्या कहते हैं प्राकृतिक स्रोत से, एक्चुअली प्राकृतिक स्रोत से ही प्राप्त किया जाता है, लेकिन मानव द्वारा निर्मित किया जाता है, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, ये हमारा प्राकृतिक स्रोत से प्राप्त क्या होता है, मानव निर्मित रेशा होता है रेयॉन। तो रेयॉन क्या हो जाएगा हमारा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बाकी आप चाहें तो इसका एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं कि भाई जो प्राकृतिक रेशे होते हैं वो हमारे कौन से होते हैं, वे रेशे होते हैं जो पौधे, जानवरों या खनिज स्रोतों से प्राप्त होते हैं, जैसे कपास है, रेशम है, ऊन, ये हमारे क्या होते हैं, प्राकृतिक रेशे होते हैं। इसके अलावा कृत्रिम रेशे वो होते हैं जो मानव द्वारा निर्मित किए जाते हैं, बहुलक होते हैं, मानव द्वारा निर्मित किए गए बहुलक होते हैं। जब कई छोटी इकाइयाँ रासायनिक रूप से एक साथ जुड़ जाती हैं तो उन्हें क्या कहते हैं? बहुलक कहते हैं। <coughs> सॉरी। और इसके उदाहरण क्या हो जाएंगे? रेशम हो जाएगा, एक्रिलिक हो जाएगा, रेयान हो जाएगा, डेक्रॉन हो जाएगा। ठीक है, तो बाकी अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और रेयान क्या है? एक कृत्रिम रेशा है जिसे जिसके गुण क्या होते हैं? रेशम के समान होते हैं। ये हमने पढ़ ही लिया है, बाकी का हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आप चाहें तो इसे देख सकते हैं। Next question, question number five ये रहा आपके सामने। कॉपर जंग का रंग कैसा होता है? तो कॉपर के जंग का रंग कैसा होता है ये हमसे पूछा गया है। हमसे क्या पूछा गया है कि कॉपर के कॉपर का जंग, कॉपर में जो जंग लग जाती है उसका रंग कैसा होता है। तो इससे पहले कि आप इसका आंसर दें, मैं आपको बता दूं, जो आयरन होती है, जो आयरन होता है क्या होता है? लोहा, जिसे हम क्या कहते हैं, लोहे में जब जंग लग जाती है ऑक्सीजन के, मतलब इसमें कोई गील होती है और फिर ऑक्सीजन के संपर्क में रहता है तो क्या होता है, इसमें जंग लग जाती है। <coughs> जब लोहे में जंग लग जाती है तो उसका क्या होता है, वजन और बढ़ जाता है। आपने देखा होगा वजन बढ़ जाता है और इसका जो कलर हो जाता है जंग लगने के बाद क्या हो जाता है, रेडिश हो जाता है, रेडिश ब्राउन हो जाता है। कैसा हो जाता है? रेडिश ब्राउन हो जाता है लोहे का कलर। इसके साथ ही अगर हम बात करें, या आप कह सकते हैं रेड ही हो जाता है, ये कह सकते हैं लाल हो जाता है। ठीक है, लाल रेडिश ब्राउन हो जाता है। और फिर इसके बाद अगर हम सिल्वर की बात करें तो सिल्वर का जो कलर हो जाता है जंग लगने के बाद वो कैसा हो जाता है भाई? ब्लैक हो जाता है, काला हो जाता है। क्या हो जाता है भाई? काला हो जाता है सिल्वर का। लेकिन अगर हम कॉपर की बात कर लें, अगर हम कॉपर की बात कर लें तो इसका कलर कैसा हो जाता है भाई? हरा हो जाता है। कैसा हो जाता है भाई? हरा हो जाता है। कैसे हो जाता है? कॉपर के साथ क्या मिल जाता है भाई? सी यू तो होता है, इसके साथ सी you three बन जाता है। क्या हो जाता है? कार्बोनेट मिल जाता है कॉपर के साथ। तो ये इसका रंग कैसा हो जाता है? हरा हो जाता है। तो कॉपर का रंग, कॉपर जंग का रंग कैसा होता है अभी? हरा होता है। ऑप्शन नंबर डी के हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। अगर इसके साथ ही आपसे अगर लोहे के बारे में पूछ लिया जाए तो रेडिश ब्राउन हो जाएगा और सिल्वर का अगर पूछ लिया जाए तो ब्लैक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ब्लैक कलर का हो जाता है सिल्वर में। कॉपर में ऑप्शन नंबर डी हरा हो जाता है। अब हम जान लेते हैं कि भाई जंग क्या होती है। तो जंग के बारे में जानने के लिए आप इसे पढ़ सकते हैं अभी। धातु जब खुली रहती है तो हवा में मौजूद ऑक्सीजन और नमी के साथ अभिक्रिया करती है और इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? जंग कहा जाता है। ठीक है, धातु का आवरण वातावरण में ऑक्सीजन के साथ रासायनिक रूप से अभिक्रिया करता है और धातु की सतह पर एक ऑक्साइड बनाता है, तो उसी से जंग आ जाती है। जैसे लोहे पे आ जाती है, लोहे पे क्या आ जाती है भी? ऑक्साइड आ जाता है। लोहे पे भी क्या होता है? ऑक्साइड आ जाते हैं। और हमारी जो सिल्वर होती है, सिल्वर पे हमारा क्या होता है? सल्फाइट आ जाता है और कॉपर पे कार्बोनेट आ जाता है। इस वजह से जंग लग जाती है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स ये रहा आपके सामने, देख लेते हैं भाई क्या कह रहे हैं। नीचे दिए गए दिया गया एक आयताकार पात्र जल से भारी एक द्रव से भरा हुआ है। ठीक है, जल से भारी है तो द्रव दाब के बारे में निम्नलिखित में से सही कथन का चयन कीजिए, हमसे पूछा गया है। दाब के बारे में दिया गया है कि ए, बी और सी में सब में बराबर दाब है, तो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर दूंगा जिससे कि आपको ये जो आयताकार पात्र है आपको अच्छे से दिख जाए। तो आप देख रहे हैं इसमें जल से भारी कोई द्रव भरा हुआ है। तो सबसे नीचे जो चीज़ होती है भाई, अगर आप नॉर्मली कोई चीज़ देखें जो सबसे चीज़ नीचे रखेंगे उस पर ज़्यादा दाब पड़ेगा, उससे ऊपर जो होगी उस पर इससे थोड़ा कम पड़ेगा, इससे ऊपर जो होगी उस पर इन तीनों से कम पड़ेगा। तो सबसे ज़्यादा अगर मान लें इसे ये सी है, ये बी है और ये ए है, तो सबसे ज़्यादा दाब इस पर पड़ेगा, फिर बी पे और सी पे। मतलब ऐसा अगर हम करें तो ऐसे लगा सकते हैं, मतलब सी सी बी ए इस टाइप से, मतलब सी पे सबसे ज़्यादा दाब होगा, बी पे उससे कम और ए पे उससे कम। तो इसके अकॉर्डिंग अब हम इसके ऑप्शन देख लेते हैं। इसके अकॉर्डिंग इसके जो ऑप्शन हो जाएंगे ये हैं आपके सामने, देख लेते हैं भाई। तो ए और बी और सी पर बराबर दाब होगा, ये बात कहना गलत हो जाएगा। ए ए पर दाब अधिक होगा, बी पर कम होगा, ये बात भी कहनी गलत हो जाएगी भाई। ए पर दाब थोड़ा ना, जो सबसे नीचे होगा उस पर ज़्यादा दाब होगा, और इसमें बराबर की बात की गई, ये हो नहीं सकता। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सी पर दाब सबसे ज़्यादा होगा, बी पे उससे कम और ए पे सबसे कम। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। <clears throat> अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा सेवन ही रहा आपके सामने। तो दोस्तों मैं कहना चाहूँगा अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आप क्या करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, ठीक है, और अगर और अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे हमारी लेटेस्ट वीडियो तुरंत पाने के लिए और अपनी परीक्षा की तैयारी को थोड़ा आसान बनाने के लिए। तो इस क्वेश्चन को थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं जिसके कि हमें सारे के सारे ऑप्शन दिख जाए भाई, इसके इसके सारे ऑप्शन हमें अच्छे से दिख जाएं, इसके लिए थोड़ा सा छोटा कर लिया हमने इस क्वेश्चन को, ठीक है, आपको दिख भी रहा होगा और हमने छोटा कर दिया, ऑप्शन भी सारे दिखते होंगे। <clears throat> तो देख लेते हैं भाई, कॉपर अपने लवण विलयन से जिंक को विस्थापित नहीं कर सकता, कारण बताइए। आठवीं कक्षा के छात्रों द्वारा निम्नलिखित कारण बताए गए हैं। कौन कौन से कारण बताए गए हैं कि भाई जिंक की तुलना में कॉपर अधिक अभिक्रियाशील होता है, जिंक की तुलना में कॉपर अधिक क्रियाशील होता है, ऐसी बात होती है क्या? बिल्कुल नहीं होती है भाई, ऐसी बात तो बिल्कुल नहीं होती है। जो जिंक की तुलना में कॉपर जो होता है अधिक क्रियाशील नहीं होता है, अधिक क्रियाशील नहीं होता है। इसके साथ ही मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, एक ट्रिक बता देता हूँ कि भाई जो अभिक्रियाशीलता होती है उसके लिए तो आप इस टाइप से याद रख सकते हैं भाई, P S C, P S C में आज, पी एस सी में आज I L hardly, आप इतना ही याद रख लीजिएगा, पी एस सी में आज I L H. तो पी मतलब पोटेशियम, पी मतलब पोटेशियम, मतलब जो सबसे पहले आ रहा है उसकी क्रियाशीलता ज़्यादा होगी। एस फॉर सोडियम इससे कम होगी, कैल्शियम इससे कम होगी, मैग्नीशियम इससे कम होगी, एल्यूमिनियम इससे कम होगी, फिर जिंक आ गई, जिंक इससे कम होगी, आयरन इससे कम होगी, और फिर हमारी लेड आ जाएगी, इससे कम होगी, और फिर हमारी क्या आ जाएगी, हाइड्रोजन इससे कम होगी। तो इसमें क्या कह रहे हैं, जिंक की तुलना में कॉपर अधिक अभिक्रियाशील होगा। <coughs> सॉरी, हार्डली के बाद, तो उसके बाद क्या आ जाएगा, हाइड्रोजन के बाद क्या आ जाएगा, कॉपर। हाइड्रोजन के बाद हाइड्रोजन कॉपर से भी ज़्यादा अभिक्रियाशील होता है। तो आप देख रहे हैं अभी जेड हमारे यहाँ पे आ रहा है, जिंक यहाँ पे आ रहा है और कॉपर यहाँ पे आ रहा है। तो हम देख रहे हैं अभी जिंक जो है हमारा ज़्यादा अभिक्रियाशील है, जो जिंक है हमारा ज़्यादा अभिक्रियाशील है। लेकिन ऑप्शन ए में क्या कह रहा है, जिंक की तुलना में कॉपर अधिक अभिक्रियाशील होता है, ये बात तो गलत हो जाएगी। और दूसरे ऑप्शन में क्या कह रहा है, जिंक की तुलना में कॉपर कम अभिक्रियाशील होता है, जिंक की तुलना में कॉपर कम अभिक्रियाशील होता है, बिल्कुल ये बात सही है, क्योंकि सबसे ज़्यादा पोटेशियम, फिर सोडियम, फिर calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, फिर लेड, हाइड्रोजन और फिर कॉपर आ जाता है। और कॉपर से कम अभिक्रियाशील क्या होता है, मरकरी होता है। और मरकरी से कम क्या हो जाता है भाई, सिल्वर हो जाता है, सिल्वर से कम गोल्ड हो जाता है, गोल्ड से भी कम प्लेटिनम हो जाता है। इस टाइप से आप याद रख सकते हैं। पीएससी में आज, पीएससी में आज आईएल, इस टाइप से याद रख सकते हैं अभिक्रियाशीलता को। तो इसके अकॉर्डिंग नेक्स्ट देख लेते हैं, जिंक उत्कृष्ट धातुओं में से एक है, ये बात नहीं कहेंगे, दूसरा हमारा सही हो जाएगा, लेकिन पहला गलत हो गया। तीस चौथा देख लेते हैं, जिंक कॉपर के नीचे सक्रियता श्रेणी में दिखाई देता है, बिल्कुल ये बात गलत है। तो ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी केवल बी ए में दिया है, तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा हमारा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब हम आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं भाई क्या कह रहा है। बाकी आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, क्वेश्चन नंबर आठ ये रहा आपके सामने। <clears throat> दैनिक जीवन से निम्नलिखित उदाहरण पढ़िए और उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। जब भोजन खराब हो जाता है तो उसमें से दुर्गंध आती है, बिल्कुल आती है। सेब का एक टुकड़ा कुछ समय के लिए बाहर रखने पर भूरे रंग का हो जाता है, हो जाता है। जब चींटी काटती है तो त्वचा पर जलन को कम करने के लिए कैलेमाइन का उपयोग करते हैं, जो कि एक क्षार होता है। बिल्कुल बात सही है, ये बात भी सही है। अब इसमें ऑप्शन में दिया गया सभी रासायनिक अभिक्रियाएं परिवर्तन है, या ए और बी रासायनिक परिवर्तनों को दर्शाते हैं, सी नहीं दर्शाता, ये कह रहा है, या बी भौतिक परिवर्तन है, या ए और बी भौतिक परिवर्तन ये कह रहा है। तो मैं आपको बता दूं, जो जब भोजन खराब हो जाता है तो उसमें क्या होती है, एक रासायनिक अभिक्रिया ही तो होती है, एक रासायनिक अभिक्रिया हो तो होती है, उसके अंदर जो कीटाणु होते हैं आपस में अभिक्रिया करते हैं भी, उसमें जो कुछ एसिड पाए जाते हैं बहुत सी चीज़ों में, खाने में किसी में क्षार पाए जाते हैं, तो वो आपस में रिएक्शन करके क्या करते हैं, जो हमारे करते हैं वो केमिकल रिएक्शन ही तो होती हैं। क्या होती है भाई, केमिकल चेंजेस होते हैं, यानी कि रासायनिक अभिक्रिया ही होती है, रासायनिक परिवर्तन ही होता है। और सेब का टुकड़ा जो होता है ये भी रासायनिक परिवर्तन है। और जब चींटी हमें काट लेती है तो फॉर्मिक एसिड हमारे अंदर चला जाता है, फिर कैलेमाइन से उसका असर थोड़ा कम करने के लिए लगाते हैं, तो ये भी हमारी क्या हो जाती है, रासायनिक अभिक्रिया हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। Option number A will be the right answer. सभी रासायनिक परिवर्तन है। <clears throat> बाकी हम देख लेते हैं भाई कि जो भौतिक परिवर्तन है और रासायनिक परिवर्तन क्या होते हैं, आप देख सकते हैं भाई। किसी पदार्थ के आकार, आकृति, रंग और अवस्था जैसे गुण उसके भौतिक कह, गुण कहलाते हैं। वह परिवर्तन जिसमें किसी पदार्थ के भौतिक गुणों में परिवर्तन होता है भौतिक परिवर्तन कहलाता है। <coughs> सॉरी, एक भौतिक परिवर्तन आमतौर पर उत्क्रमणीय होता है। मतलब जैसे पानी है, जैसे बर्फ़ है, बर्फ़ क्या है, ठोस है, लेकिन अगर हम इसे ज़्यादा टेम्परेचर में रखेंगे तो ये पानी बन जाएगा, लेकिन फिर इसे हम इसका टेम्परेचर कम करेंगे तो फिर ये अपनी पुनः बर्फ़ वाली स्थिति में आ जाएगा। मतलब एक एक रूप से दूसरे रूप में चेंज हो जाता है और फिर से अपने वापस रूप में बदल सकता है। वो क्या होता है अभी हमारा भौतिक परिवर्तन होता है। लेकिन रासायनिक परिवर्तन उल्टा होता है भाई, अगर एक बार किसी चीज़ में बदल गया तो फिर उसमें वापस नहीं आता है। ये हमारा क्या होता है, रासायनिक परिवर्तन। जैसे वह परिवर्तन जिसमें एक से या एक से अधिक नए पदार्थ बनते हैं रासायनिक परिवर्तन कहलाते हैं। रासायनिक परिवर्तन को रासायनिक अभिक्रिया भी कहते हैं। रासायनिक परिवर्तन अनुत्क्रमणीय होते हैं, मतलब एक बार अगर किसी चीज़ में बदल गए तो वापस उसी में नहीं आते हैं। ये होते हैं हमारे रासायनिक परिवर्तन। ठीक है, तो बाकी का हमने देख ही लिया है, तो अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ ये रहा आपके सामने। <clears throat> डैश को छोड़कर निम्नलिखित सभी एकल कोशिका वाले हैं। तो कोशिका के आधार पर अगर हम देखें, अगर हम इसके अकॉर्डिंग देखें तो हमारे जो जीव होते हैं दो प्रकार के होते हैं। एक क्या होते हैं एकल कोशिका वाले और एक होते हैं बहुकोशिकीय। एक होते हैं एकल कोशिकीय और एक होते हैं बहुकोशिकीय। तो एकल कोशिकीय में हमारा क्या हो जाएगा, एकल कोशिकीय में जो हो जाएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, मुर्गी का अंडा हो जाएगा, एकल कोशिकीय गुणज हो जाएगा, एकल कोशिकीय पैरामीशियम हो जाएगा, एकल कोशिकीय अमीबा होता है हमारे एकल कोशिकीय। तो इसके अकॉर्डिंग जो भ्रूण है वो तो बहुकोशिकीय होता है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। हमसे यही तो पूछा, इस एक को छोड़कर सभी के एकल कोशिकीय हैं। तो मुर्गी का अंडा एक कोशिकीय, गुणज एक कोशिकीय, पैरामीशियम एक कोशिकीय, भ्रूण क्या होता है बहुकोशिकीय होता है। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बाकी आप देख सकते हैं क्या होता है अभी, कोशिकाओं की संख्या के आधार पर जीवों को दो प्रकारों में बांटा गया, एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय। एक कोशिकीय हमारे कौन कौन से होते हैं जिनमें एक कोशिका पाई जाती है, जैसे अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना, ईस्ट आदि हमारे क्या होते हैं एक कोशिकीय होते हैं। बहुकोशिकीय जिनमें कई कोशिकाएं पाई जाती हैं वो होते हैं हमारे बहुकोशिकीय, जैसे जंतु और पादप, पेड़ पौधे जो होते हैं हमारे क्या होते हैं बहुकोशिकीय होते हैं, है ना। बहुकोशिकीय जीव शरीर संगठन के विभिन्न स्तरों जैसे कोशिकीय, ऊतक, अंग और शरीर संगठन के अंग तंत्र स्तर को प्रदर्शित करते हैं। ये हमारी बात होगी। अब नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन ये रहा आपके सामने। इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं जिससे कि आपको सारे ऑप्शन दिख जाएं।
देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, ये रहा आपके सामने। <clears throat> माध्यम ए माध्यम बी से अधिक प्रकाशिक सघन है, इस चीज़ को नोट करिएगा, सघन है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो आपको एक बात बहुत अच्छे से पता होगी, जो प्रकाश की चाल होती है, जो लाइट की स्पीड होती है, वो सबसे ज़्यादा किस में होती है भाई? वैक्यूम में होती है, सबसे ज़्यादा वैक्यूम में होती है। फिर उससे कम हमारी क्या होती है? गैस में। फिर उससे कम हमारी क्या होती है? उससे कम हमारी किस में होती है भाई? लिक्विड में। फिर उससे कम, सबसे कम किस में होती है भाई? ठोस में। किस में होती है? ठोस में। किस में होती है भाई? ठोस में होती है। तो आप देखना सघन की बात है तो जाहिर सी बात है जहाँ पे बिल्कुल वैक्यूम होगा वहाँ पे क्या होगी? प्रकाश की चाल ज़्यादा होगी। लेकिन इसमें कहा गया है माध्यम ए माध्यम बी से अधिक प्रकाशिक सघन है, तो जहाँ पे जो चीज़ ज़्यादा सघन होगी वहाँ पे प्रकाश की चाल क्या होगी? कम होगी। मतलब कहने का ये है, ए क्या है? ज़्यादा सघन है, तो यहाँ पे स्पीड क्या होगी? कम होगी। लाइट की जो स्पीड होगी वो क्या होगी? थोड़ी कम होगी। लेकिन बी में, बी में क्या होगी? बी क्या है? इससे थोड़ा कम सघन है, तो बी में लाइट की स्पीड थोड़ी ज़्यादा होगी। तो अब देख लेते हैं ऑप्शन ए, माध्यम ए ऑप्शन में दिया माध्यम बी की तुलना में माध्यम ए में प्रकाश की चाल अधिक होगी। तो भाई हमने देखा ना बी में ज़्यादा होगी लेकिन ए में कम होगी, तो ये तो हो नहीं सकता भाई। नेक्स्ट देख लेते हैं, माध्यम ए की तुलना में माध्यम बी में प्रकाश की चाल अधिक होगी, बिल्कुल होगी, माध्यम बी में प्रकाश की चाल बिल्कुल अधिक होगी, तो ऑप्शन नंबर बी ही हमारा क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा प्रकाश की चाल ए और बी दोनों में समान होगी, ये बात नहीं कहेंगे, तुलना नहीं की जा सकती ये भी नहीं कहेंगे। ऑप्शन नंबर बी को हम क्या कर लेंगे? बिल्कुल सही कर लेंगे। सो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, क्योंकि मैं बार-बार कहता हूँ शेयर करने से हमारी नॉलेज बढ़ती है। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा हमारी लेटेस्ट वीडियो तुरंत पाने के लिए और अपनी परीक्षा की तैयारी को थोड़ा आसान बनाने के लिए। So thank you, thank you for watching.